हेलो एवरीबॉडी, आज की वीडियो में बात करेंगे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को कैसे भरना है आपके एडमिट कार्ड में। Very welcome to UGC NET Adda247. So आपके एग्जामिनेशंस की डेट जो है वो पता चल चुकी है आपको, 6 से 14 दिसंबर के बीच में आपका एग्जाम होने वाला है। और जब एडमिट कार्ड आपका आता है, जब आपको मिलता है, तो उसमें कुछ सेल्फ डिक्लेरेशन वाली चीज़ें हैं जो आपको फिल करके जानी जानी होती हैं एग्जाम सेंटर में पहुंचने से पहले। आइए एक बार नटशल में देख लेते हैं, रिवाइंड कर लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें एनटीए आपसे डिमांड करता है अपने सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के अंदर में। तो वो आपका एडमिट कार्ड के साथ ही रिलीज होता है। आपको एडमिट कार्ड जब आप अपना डाउनलोड करते हैं तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी साथ में आता है। उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, सबसे पहले तो जब से कोविड नाइन्टीन आया है तब से हम जो है वो कोविड नाइन्टीन को लेकर के सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भरते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि आपको क्या फ्लू लाइक सिम्टम्स हो रहे हैं। अगर आपको फीवर है, कफ है, ब्रेथलेसनेस है, सोर थ्रोट है, बॉडी एक है, अदर्स है, तो उस, इसके लिए आपको स्पेस मिलेगा जहां पर आप स्पेसिफाई कर सकते हैं। बाकी, बाकी पे आपको इस तरह से ब्लॉक्स मिलेंगे जहां पर आप टिक मार्क लगा सकते हैं। अगर आपको ऐसा कुछ भी नहीं है तो आप क्रॉस कर सकते हैं या उसको लीव कर सकते हैं ब्लैंक, बट it's better कि आप उस पर क्रॉस लगा दें कि आपको ऐसा कोई भी सिम्टम नहीं फील हुआ है। दूसरा आपसे पूछेगा been in contact with a confirmed case of COVID nineteen, अगर हाँ तो टिक करिएगा, नहीं तो आप इसको फॉल्स कर दीजिएगा, मतलब आप इसको ऐसे रॉन्ग कर दीजिएगा, ठीक है, क्रॉस कर दीजिएगा। Not been in close contact, बिल्कुल सही है, कर दीजिएगा। ट्रैवल टू फॉलोइंग सिटीज़, फिर आपको नीचे की तरफ सिटीज़ का नाम आएगा। अगर आप किसी सिटी में गए हैं 14 दिन पहले या किसी कंट्री को विजिट किया है तो उसका नाम आपको नीचे लिखना होगा, अगर नहीं किया है तो वहाँ पर क्रॉस कर दीजिए। उसके अलावा नेक्स्ट चीज़ जो आती है वो आता है आपका कैंडिडेट का फोटो। आपको तीन इस तरह से मतलब ऐसे एडमिट कार्ड में मिलेगा, यहाँ पे 1 2 3 ऐसे ब्लैंक स्पेसेस होंगे। एक में आपको फोटो लगानी है, एक में आपको लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन देना है और एक में आपका सिग्नेचर होगा। ये आपको घर से फिल करके जाना है एग्जामिनेशन सेंटर में जाने से पहले। फिर नॉन आधार कैंडिडेट्स के लिए, वो स्टूडेंट्स जिन्होंने आधार को नहीं चुना है for their government ID proof, बल्कि वो नॉन आधार कैंडिडेट है, मतलब उन्होंने आधार को सिलेक्ट नहीं किया, कुछ और उन्होंने सेलेक्ट किया, मे बी पैन कार्ड या समथिंग लाइक that, उनके लिए एक अलग से सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आता है जिसमें आपको अपना नेम स्पेसिफाई करना है, अपने फादर का नेम स्पेसिफाई करना है और अपनी मदर का नेम स्पेसिफाई करना है। ये पूरा एक स्टेटमेंट है, डियर सर कैंडिडेट करके आपके सामने आएगा। उसके बाद आपसे अगर आपका इमेज जो अपलोड किया है आपने उसमें कुछ प्रॉब्लम है तो वो अलग से आपको एडमिट कार्ड में देखने को मिलेगा। The image uploaded on my application form is not matching with my face due to, क्यों मैच नहीं हो रहा है आपके फेस से अगर ऐसा है, ठीक है, <clears throat> क्योंकि आपने ब्लैंक इमेज अपलोड कर दी है तो टिक कर दीजिएगा। आपकी जो क्वालिटी है इमेज की वो पुअर थी, इस वजह से आपने इनकरेक्ट इमेज अपलोड की है, या फिर कुछ अदर है अगर, तो आप वहाँ पर टिक करके वहाँ पर आप स्पेसिफाई कर सकते हैं आपका रीज़न क्या था।
उसके बाद आपसे एप्लीकेशन आईडी मांगी जाएगी। ये हम हम नॉन आधार कैंडिडेट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये सारा नॉन आधार में ही आ रहा है। एप्लीकेशन आईडी आपको लिखनी होगी जो भी आपका एनटीए के द्वारा आपको बताया गया है। एडमिट कार्ड पे आपका रोल नंबर जो है उसको लिखना है। गवर्नमेंट आईडी प्रूफ जो आपने सिलेक्ट किया है वो, और उसका नंबर आपको यहाँ लिखना है। उस दिन का डेट लिखना है, ठीक है, शिफ्ट लिखनी है आपको, और आपको अपना लास्ट में सिग्नेचर करना है। इतना करने के बाद जो आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होगा, जो आपके एडमिट कार्ड के साथ ही आएगा, वो आपका फिलअप हो जाएगा। तो ये ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है before going to the examination centre. वहाँ जा कर के आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई परेशानी आपको ना आए, इसका ध्यान रखिएगा। और इसी के लिए हमने आपके लिए ये वीडियो एडवांस में बना दिया है ताकि आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी ना हो एग्जामिनेशन के दिन। बस जाइए और अपना एग्जाम दीजिए, सक्सेसफुल हो जाइए, नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करके आइए। ये सारी चीज़ों के चक्कर में पड़ करके अपना एग्जाम या अपना मूड ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए हमने आपको पहले ही आगाह कर दिया कि ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। इस तरह से डिक्लेरेशन फॉर्म आपका आता है। ये एनटीए ने अभी स्टार्ट किया है। पहले सिर्फ प्लेन एडमिट कार्ड आता था और इंस्ट्रक्शंस लिखे होते थे, अभी आपसे सेल्फ डिक्लेरेशन भी मांगा जाता है। तो ये सारी चीज़ें थी। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी है then like this video, share this video, and also अगर आप नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल UGC NET Adda247 ऐसे ही अपडेटेड रहने के लिए around UGC NET examination. Thank you very much everybody and all the very best. Give your examination and do well. Thank you very much. Take care.